गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, आज हम क्लास फिफ्थ में हिंदी व्याकरण में पर्यायवाची शब्द पढ़ेंगे। पर्यायवाची शब्द हमने पिछली क्लास में भी पढ़ा है, ठीक है। फिर से हम पर्यायवाची शब्द का रिवीजन करेंगे। पर्यायवाची शब्द किसे कहते हैं, ठीक है बच्चों, और पर्यायवाची शब्द के उदाहरण भी देखेंगे। क्या पढ़ेंगे सबसे पहले हम बच्चों? पर्यायवाची शब्द पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? पर्यायवाची शब्द पढ़ेंगे। पर्यायवाची शब्द उन्हें कहते हैं जब भिन्न भिन्न शब्दों का अर्थ समान हो, अर्थात एक ही शब्द के स्थान पर समान अर्थ वाले अलग अलग शब्द का प्रयोग किया जाता है। इसी कारण से इन्हें समानार्थी शब्द के नाम से भी जाना जाता है। है जैसे बच्चों हम कह सकते हैं प्रकाश। प्रकाश का क्या होता है? रोशनी भी होता है, उजाला और ज्योति। प्रकाश को हम रोशनी भी कह सकते हैं, उजाला भी और ज्योति के नाम से भी जान सकते हैं। बगीचा, उपवन भी कहते हैं, वाटिका कहते हैं, बाग भी कहते हैं। नाम वही है, इनके बोलने के तरीके अलग अलग हैं। अब बच्चों हम इसकी परिभाषाओं के बारे में जानेंगे, ठीक है। क्या जानेंगे बच्चों? परिभाषा जानेंगे। समान अर्थ वाले शब्दों को पर्यायवाची शब्द या समानार्थक शब्द भी कहते हैं। सूरज के बारे में, किसके बारे में जानेंगे? सूरज के बारे में जानेंगे। सूरज को और कौन-कौन से नाम हैं और किस नाम से हम जानते भी हैं, ठीक है। उसे हम जानते हैं रवि, दिनकर और भास्कर। सूरज को हम कौन से नाम से जानते हैं बच्चों? रवि, दिनकर और भास्कर के नाम से हम जानते हैं। अब पढ़ेंगे बच्चों हम इंदु के बारे में, ठीक है। उसे हम इंदु को किस नाम से जानते हैं? उसे हम जानते हैं चांद, चंद्रमा और शशि के नाम से जानते हैं। अब हम पढ़ेंगे जगत के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे? जगत के बारे में। जगत को हम क्या कहते हैं? दुनिया कहते हैं, संसार भी कहते हैं और विश्व भी कहते हैं। दुनिया को हम क्या कहते हैं बच्चों? जगत को दुनिया, संसार और विश्व के नाम से भी जानते हैं। अब हम पढ़ेंगे बच्चों फूल के बारे में। फूल को हम किस नाम से जानते हैं? कुसुम के नाम से जानते हैं, सुमन और पुष्प के नाम से भी जानते हैं। किसको जानते हैं बच्चों? इस फूलों को हम कुसुम के नाम से, सुमन और पुष्प के नाम से जानते हैं।
अब हम पढ़ेंगे प्रकाश के बारे में। प्रकाश को हम रोशनी, उजाला और ज्योति के नाम से जानते हैं। बगीचा, बगीचा को बच्चों हम उपवन भी कहते हैं, वाटिका भी कहते हैं और बाग भी कहते हैं। इस बगीचे को हम क्या क्या कहते हैं बच्चों? बगीचे को उपवन, वाटिका और बाग कहते हैं। अब हम पढ़ेंगे बच्चों सागर के बारे में, ठीक है। सागर को हम समुद्र भी कहते हैं, सिंधु भी कहते हैं और रत्नाकर भी कहते हैं। अब पढ़ेंगे स्त्री के बारे में। स्त्री को कांता भी कहते हैं, नारी भी कहते हैं और महिला के नाम से भी जानते हैं। किसे कहते हैं बच्चों? इस स्त्री को हम क्या नाम? कांता, नारी और महिला के नाम से जानते हैं। अब हम प्रकाश के बारे में जानेंगे। प्रकाश को हम रोशनी कहते हैं, उजाला कहते हैं और ज्योति भी कहते हैं। बच्चों, अब यहाँ पे आपको समानार्थ वाले शब्द दिए गए हैं। अब जैसे यहाँ पे आपको दिया है माता। माता को हम क्या कहते हैं बच्चों? यहाँ पे माँ कह सकते हैं, जननी भी कहते हैं। यहाँ है वृक्ष, इसको हम पेड़ भी कहते हैं और तरु भी कहते हैं। फूल, फूल को हम सुमन भी कहते हैं और पुष्प भी कहते हैं। घर, घर को हम गृह भी कहते हैं और सदन भी कहते हैं। बालक, बालक को हम बच्चा भी कहते हैं और लड़का भी कहते हैं। और यहाँ पे है वन, वन को हम जंगल भी कहते हैं और कानन भी कहते हैं। अब यहाँ पे बच्चों आपको फिर शब्द दिए गए हैं, उसके पर्यायवाची शब्द भी दिए गए हैं। इधर के सारे शब्द, ये सारे शब्द कौन से हैं? ये सारे शब्द हमारे क्या हैं? शब्द दिए गए हैं। और इधर हमारे उसके पर्यायवाची शब्द भी दिए गए हैं।
अब जैसे हम जानेंगे बच्चों मित्र। मित्र को क्या कहते हैं? दोस्त और सखा भी कहते हैं। दोस्त भी कहते हैं और सखा भी कहते हैं। फिर है हवा। हवा को हम क्या कह सकते हैं? वायु और पवन कहते हैं। आदमी। आदमी को नर और मनुष्य भी कहते हैं। धरती। धरती को हम धरा और पृथ्वी भी कहते हैं। फिर चंद्रमा। चंद्रमा को हम चाँद और शशि भी कहते हैं। सूर्य। सूर्य को हम रवि और सूरज भी कहते हैं। बच्चों, आज हमने आपको पर्यायवाची शब्द के बारे में बताया, पर्यायवाची शब्द किसे कहते हैं और उसके उदाहरण भी बताए। बच्चों, अब इसी से संबंधित मैं आपको वर्कशीट दूंगी, उसे आप लिखेंगे भी और उसे याद भी करेंगे। ठीक है बच्चों? Thank you बच्चों।